दोस्तों, आप सबका स्वागत है। हमारे पास कमेंट आया था कि भी सर इकोनॉमिक्स का syllabus है वो लेके आए पीजीटी इकोनॉमिक्स का, तो उसी के लिए पीजीटी इकोनॉमिक्स का syllabus हम आपके लिए लेके आए हैं। अगर आपको भी कोई किसी टॉपिक से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और इससे पहले आप हमारा जो फेसबुक का चैनल है, फेसबुक पे पेज होता है, जो telegram का पेज अगर फॉलो नहीं किया तो उसको भी कर लीजिए, उस पर भी हम स्टडी मटेरियल अपलोड करते हैं। तो अभी syllabus देख लेते हैं पीजीटी इकोनॉमिक्स का क्या आएगा। पीजीटी इकोनॉमिक्स में आएगा जो आपका मीनिंग, जो इसकी डेफिनेशन होती है, सबसे पहले तो आपको पता ही होना चाहिए इकोनॉमिक्स क्या है। जो इसकी पीपीसी है यानी कि प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व्स वगैरह है, इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम है वो आता है। डेटा कलेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है जिसमें हमारा और सर्वे ऑर्गेनाइजेशन होता है, एनएसएसओ होता है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन होता है, उससे रिलेटेड जो सेंसस ऑफ इंडिया है, ये जो बेसिक टॉपिक्स रहते हैं हमारे, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन है पूछे जाते हैं। डाटा प्रेजेंटेशन का आता है, जैसे बार और पाई डायग्राम होते हैं, टाइम सीरीज ग्राफ होते हैं, हाँ, जिसकी फ्रिक्वेंसी डायग्राम हम बोल सकते हैं, जिसको पॉलीगॉन ओगी वगैरह होते हैं। तो ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स में बार और पाई जो डायग्राम वगैरह होते हैं वो उसमें आते हैं, ठीक है। तो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी से रिलेटेड जैसे अर्थमेटिक मीन्स होता है, सिंपल एंड वेटेड वगैरह होता है, इसमें ज्योमेट्रिकल मीन होता है, मीडियन जो मीन मीडियन मोड्स वगैरह होते हैं, परसेंटेज क्वार्टर जो है परसेंटाइल मेथड होता है, तो वो क्वेश्चन हैं इसमें पूछे जाएंगे। मेजरमेंट ऑफ डिस्पर्जन है, रेंज होती है, जैसे मीन डेविएशन होता है, स्टैंडर्ड से डेविएशन होता है, रिलेटिव डिस्पर्जन होता है आपका, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है। आपने देखा होगा आ, इस तरह के जो टॉपिक हैं उसमें जो सीईटी मेंस की परीक्षा होगी उसमें भी कुछ इस तरह के टॉपिक्स हैं वो डाले हुए थे इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, ठीक है। तो कोरिलेशन है जो आपका, स्कैटर डायग्राम है, कार्ल स्पीयरसन मेथड है, स्पीयर्समैन रैंक है, कॉन्करेंट डेविएशन मेथड है, कोरिलेशन मेथड है। तो ये इस तरह के जो क्वेश्चन है कोरिलेशन से रिलेटेड। इंडेक्स नंबर से रिलेटेड जैसे सीपीआई वगैरह है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, ठीक है। तो ये जो है आपका है यूजेस ऑफ इंडेक्स नंबर है, बेस शिफ्टिंग वगैरह है, time and factor reversal test वगैरह है। तो ये इंडेक्स नंबर के टॉपिक सब टॉपिक्स हैं वो हो जाते हैं। दूसरा हमारा इंडियन इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जो है इंडियन इकोनॉमी होता एव ऑफ जो इंडिपेंडेंस है, भारत का जो इंडियन इकोनॉमी है प्री एंड पोस्ट इंडिपेंडेंस, जी पहले क्या थी और बाद में क्या है, उसका जो है कंपैरिजन का है आपका कह सकते हैं। तो वो उस तरह के जो टॉपिक इसमें आएंगे। इकोनॉमिक प्लानिंग है जो हम प्लानिंग करें, जैसे प्लानिंग कमीशन है हमारा, जो आपका है प्लानिंग कमीशन है, और जो फाइव ईयर प्लान आया था उसकी जो जैसे आपको पता है कि भी जो फाइव ईयर की किसने, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता पाएंगे कि भी फाइव ईयर जो अभी रनिंग में है या नहीं है, अगर रनिंग में नहीं तो किसने इसकी जगह ले ली। नीति आयोग है, success and failure of five year economic plan है, ग्रीन एवोल्यूशन वगैरह, फाइव ईयर इकोनॉमिक प्लान से रिलेटेड जो ये क्वेश्चन है इसमें पूछे जाएंगे। न्यू इकोनॉमिक जो रिफॉर्म है, उन्नीस सौ पॉलिसी आई थी, इकोनॉमिक्स पॉलिसी जो है इकोनॉमिक पॉलिसी उन्नीस सौ इक्यानवे, एल है, यानी कि एलपीजी जो हमारी गैस वो नहीं, ये लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन है जो इसकी जो फुल फॉर्म है, ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। और इसमें फिर आगे पॉवर्टी, रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड जो क्वेश्चन होता है, इसमें रूरल डेवलपमेंट भी आप पढ़ते हैं। तो इसमें रूरल डेवलपमेंट में आप क्या पढ़ेंगे, इसमें क्या रहेगा आपका पॉवर्टी रहेगा, टाइप ऑफ पॉवर्टी क्या है, data analysis of poverty of India क्या है, रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड आपका जैसे जो एजेंसीज़ हैं हमारी, नाबार्ड है, एग्रीकल्चर मार्केटिंग है, कोऑपरेटिव बैंक है, रूरल डेवलपमेंट है जो एग्रीकल्चर क्रेडिट थ्रेफ्ट सोसाइटीज़ वगैरह हैं, कोऑपरेटिव बैंक्स वगैरह, उनसे बारे में है, रूरल डेवलपमेंट के बारे में आप इसमें पढ़ेंगे। एम्प्लॉयमेंट है, जैसा कि आप सबको पता है, आप इसके एग्ज़ाम्स की भी तैयारी, आपको जो रोज़गार मिले उससे रिलेटेड पढ़ रहे हैं। अनएम्प्लॉयमेंट है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम्स वगैरह हैं, आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है, ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन है, इरिगेशन है, हेल्थ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वगैरह है, उनसे रिलेटेड आप पढ़ते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, जैसे एनवायरमेंटल पॉल्यूशन वगैरह है, measurement of sustainable development, environment है, उसके रोल क्या है, इसके बारे में आप इसमें पढ़ते हैं। ग्रॉस डोमेस्टिक जीडीपी है जो हमारी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसको हम बोलते हैं, इसका जो कंसेप्ट है नेशनल इनकम का कैसा, जो एसडीआई होती है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है, एचपीआई होती है, तो इनके बारे में पीक्यूएलआई इंडेक्स वगैरह हैं, इनके बारे में आप है जो जीडीपी के जो पोर्शन आप है, इसमें जो क्वेश्चन आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को इसमें मिलेंगे। माइक्रो इकोनॉमिक्स है, इसकी डेफिनेशन है, जो लिमिटेशन वगैरह है, नेचर कैसा है, इसका नेचर क्या है, स्कोप क्या है इसके। इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम है, जैसा पीपीसी पहले प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व वगैरह है, सेंट्रल प्रॉब्लम ऑफ इकोनॉमी है, कैपिटलाइज जो है कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक्स है, मिक्स्ड इकोनॉमी वगैरह है, तो उसके बारे में इसमें पढ़ते हैं आप। कंज्यूमर बिहेवियर के बारे में यहाँ पे इसमें जो क्वेश्चन आएंगे आपके, जैसे कार्डिनल ऑर्डिनल है, बजट लाइन वगैरह है, एम आर एस है यानी कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन वगैरह है, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम वगैरह है, इसके बारे में है क्वेश्चन है इसमें पूछे जाते हैं। डिमांड एनालिसिस से रिलेटेड जो क्वेश्चन है आपके पूछे जाते हैं। डिमांड एनालिसिस में जैसा कि लॉ ऑफ डिमांड है, नॉर्मल है, इन्फरी एंड गिफन गुड्स वगैरह है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है। इसमें जो थ्योरीज हैं जो इसमें डिमांड एनालिसिस में जैसे एग्स थ्योरी है, स्लॉट्सीज थ्योरी है, तो ये थ्योरीज वगैरह हैं इसमें पढ़ी जाती हैं, जो क्वेश्चन है इसमें पूछे जाते हैं। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आपकी है, डिग्री है, type of measurement of elasticity of demand है, तो ये इसमें जो है आप पढ़ेंगे। आगे है जो यूजेज वगैरह हैं, इसके प्रोडक्शन जो फंक्शंस वगैरह हैं, बेसिक कंसेप्ट है, law of return of scale है, law of return of the factor है, इकोनॉमिक्स जो एम आर टी एस वगैरह है इसके बारे में आप पढ़ते हैं। कॉस्ट से रिलेटेड भी आप पढ़ेंगे आगे भी, short run long run cost वगैरह क्या, short run long run cost क्या होती है, इनका रिलेशनशिप क्या है कॉस्ट कर्व के अंदर। आगे फिर आप रेवेन्यू की बात करेंगे, रेवेन्यू कैसा कंसेप्ट क्या है, इसका इंटर रिलेशनशिप कैसे क्या है, मार्केट कैसी है, जैसे सप्लाई चेन हमारी होती है, फूड अवेलेबिलिटी डिक्लाइन है, एफ थ्योरी होती है जो सप्लाई कर्व होती है जो हमारा कंट्रोल प्राइस और सपोर्ट प्राइस क्या होता है, इस चीज़ के बारे में इसमें देखते हैं। मोनोपोली है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है, ओलियोपोली है। तो ये सारे टॉपिक्स आपको सीईटी का पेपर है एक था, उसमें भी इस तरह के आपने देखे होंगे। तो ये सारे टॉपिक्स वहाँ, वो वहाँ भी आपके काम आएंगे और HTET में भी आपके काम आएंगे। मोनोपोली है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, ओलिगोपोली है, तो इनके बारे में आप इसमें पढ़ते हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स है, नेचर कैसा है इसका, लिमिटेशन है, स्टॉक एंड फ्लो है, सर्कुलर फ्लो है, फ्लो जो आपका two three four factor sector model होता है उसके बारे में, नेशनल इनकम है जो आपकी इनकम मेथड क्या है, प्रोडक्ट मेथड क्या है, जीडीपी जीएनपी डिफ्लेक्टर क्या है, नॉमिनल नेशनल है जो इनकम है वो क्या है, इनके बारे में आप जो है देखिए इनकी डेफिनेशन से काम नहीं चलेगा। जैसे मैंने पहले ही वीडियो में बताया था, इनके डेफिनेशन से काम नहीं चलेगा, आपको इनको डीप में पढ़ना पड़ेगा तब जाके बात बनेगी, ठीक है। जीएनपी डिफ्लेक्टर वगैरह है, मनी क्या है, meaning and definition of money है, नियर मनी है, आरबीआई और इसके रोल हैं, सेंट्रल बैंक है, क्रेडिट जो क्रिएशन वगैरह है उसके बारे में आप इसमें मनी से रिलेटेड जो पढ़ेंगे आप। Determination of output and employment, ADS analysis है, एमपीसी एपीसी है, एपीएस एमपीएस है, सप्लाई प्राइस है, प्रोस्पेक्टिव यील्ड है, तो कंजप्शन हाइपोथेसिस वगैरह उसके बारे में इसमें पढ़ते हैं आप। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर है, एमपीसी मल्टीप्लायर जो प्लायर वगैरह, forward and backward action of multiplier क्या है, deficit deficient and excess demand क्या है, तो इनके बारे में measure to control deficient excess demand, role of monetary policy है, फिस्कल पॉलिसी है, फॉरेन ट्रेड वगैरह पॉलिसी है, इनके बारे में आप इसमें पढ़ते हैं। गवर्नमेंट बजट है आपका, देखें आपने गवर्नमेंट बजट वगैरह ये इसमें जो मीनिंग, ऑब्जेक्टिव, जो structure of budget, budget receipt वगैरह है, टैक्स है, नॉन टैक्स रिसिप्ट है, बैलेंस बजट क्या है, फॉरेन एक्सचेंज रेट के बारे में बीओपी है जो आपकी, जैसे आपने पता होगा कि बीओपी क्या है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है, कंपोनेंट है, डिसइक्विलिब्रियम इन बीओपी है, और बीओपी इन इकोनॉमिक प्लान्स वगैरह, बैलेंस ट्रेड वगैरह, और इसके बारे में आप इसमें आएगा, ये आपको टॉपिक है करने पड़ेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि भी टीचिंग का हमारा काम है तो हमें सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोजी का ज़रूर पता होना चाहिए। सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोजी है उसके ऊपर भी आपको क्वेश्चन इसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये था आपकी डिमांड के ऊपर इकोनॉमिक्स का जो syllabus था वो लेके आए थे। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगर और किसी भी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उसका जो है हम आंसर करेंगे और उसके ऊपर कोशिश करेंगे कि वीडियो लेके आए। Thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।